नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से स्वागत है। पीछे आप देख रहे हैं ब्लैक कलर की हमारी प्यारी सी Jimny खड़ी हुई है और इन्होंने खरीद ली है और जानने की कोशिश करेंगे क्या कोई मजबूरी थी या फिर शौकिया तौर पे इन्होंने ये गाड़ी को खरीदा है।
हम्म हम्म हाँ।
ठीक है, पूरा वीडियो देखना, आपको मजा आने वाला है इस वीडियो में।
बिल्कुल मज़ा आएगा डेफिनेटली कोई मजबूरी तो थी नहीं वैसे तो और ये डिसीजन जो है वो हम दोनों ने मिलके लिया था वैसे तो बहुत ज़्यादा डिस्कशन किया था इसके ऊपर।
हम्म हम्म
और जब ये ऑटो एक्सपो के अंदर आई थी तब भी हमें अच्छी लगी थी ये गाड़ी। और दूसरी बात जब इसकी ड्राइव करी थी ना तो ड्राइव बड़ी ही इसकी मच्योर जो है ना इसने बिहेव दिखाया था।
और काफी कैपेबल भी है गाड़ी।
ले काफ़ी हंड्रेड परसेंट कैपेबल और उस टाइम जो है ना वो स्टॉक टायर्स के अंदर जो है ना वो कमाल कर रही थी ये गाड़ी। खैर लेकिन बात क्या हुई उस टाइम बुक कर दी थी मैंने जब ऑटो एक्सपो के अंदर जब आई थी तभी। लेकिन अगर कोई चीज़ मार्केट के अंदर बिकाऊ वगैरह है ना तो उसकी एक कीमत होती है ठीक है। अब वो कीमत आपकी नज़रों में कैसी है? बहुत ज़्यादा कीमत है कम कीमत है या वैल्यू फॉर मनी है क्या चीज़ है? जब मारुति ने इस गाड़ी की कीमत निकाली ना उसी दिन मैंने इसको कैंसिल कर दिया था क्योंकि मेरी नज़रों के अंदर जो कीमत थी वो कम से कम यही था कि दो लाख रुपए आराम से इन्होंने ऊपर जो है वो कर हाँ
हम्म मुझे याद है कि तू बहुत गुस्सा कर रहा था मारुति वालों के ऊपर, ठीक है ना।
हाँ हाँ। कुछ तो कह रहे थे कि इनफैक्ट जो है ना एक दो यार दोस्त थे बोले वहां पर जाकर के इन्होंने गांजा वांजा तो नहीं फूक लिया। <laughs> इतनी हाई प्राइस जो है ना वो रख दी। खैर वो एक मजाक की बातें थी। लेकिन अब जब जा कर के इन्होंने डिस्काउंट दिया फाइनली तो अब ये एक्चुअल में मेरे को लगी कि हाँ ये इसकी परफेक्ट कीमत है सही कीमत है।
एक बात और ऐड करना चाहूंगा, काफी लोगों ने उस कीमत को सपोर्ट भी करा था, काफी लोगों ने बोला था कि कीमत अच्छी है Jimny की उस टाइम पे।
हाँ ये बहुत ये बहुत गलत थी। पता है क्या चीज हुआ था?
हाँ
कीमत को सपोर्ट किया तो उससे क्या हुआ कि जो बायर थे ना उनके साथ में थोड़ा सा इनजस्टिस हो गया।
हम्म
उन्होंने बड़ी कीमत के ऊपर मतलब कि बढ़ी हुई कीमत के ऊपर ही वो गाड़ी खरीद ली और आज के दिन वो भाई लोगों का डेफिनेटली यार दो ढाई लाख रुपए महंगी गाड़ी खरीदी तो उनके लिए थोड़ा सा सॉरी लगता है हम लोगों को।
अब देखिए बात को ज्यादा मत घुमा, खरीदी कितने की है ये बता,
हाँ ये चीज़ मैं आपको बता देता हूँ मेरे को लगभग सवा आ, मतलब कि ये लगा लो कि सवा तीन लाख से ऊपर का डिस्काउंट मिला है इसके अंदर।
ऑन रोड कितने की पड़ी ये बता सीधे सीधे।
12.38 की मेरे को ऑन रोड पड़ी गुड़गांव के अंदर ठीक है। आप आप जा करके हिसाब लगा करके देख लो कि कितना डिस्काउंट मेरे को मिला है।
बहुत बढ़िया। एक हमारे मित्र हैं उत्तराखंड से और उनसे काफ़ी जल्दी हम आपको मिलाने वाले हैं, एक्सपर्ट है ऑफ रोडिंग में। चौदह Jimny उन्होंने ग्रुप में खरीदी और ऑटोमेटिक जेटा, ये वैसे जेटा ऑटोमेटिक है, जो ऑटोमेटिक जेटा ग्यारह नब्बे की, मैनुअल दस सत्तर की ऑन द रोड कीमत में उन्होंने निकाली है।
हाँ। हम्म। हाँ। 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 वाह तक बिल्कुल।
तगड़ा डिस्काउंट मिल रहा है और जो भी ऑफ रोडिंग वाले, मतलब जो लवर हैं ऑफ रोडिंग के, उठा रहे हैं गाड़ी को।
हंड्रेड परसेंट यार इस कीमत में कुछ और मिल रहा है क्या? सिंपल सा लॉजिक है सोचने वाले।
हम्म
ये बेचारी नेगेटिव का क्यों शिकार हुई? क्योंकि ये कीमत बहुत ज़्यादा हाई थी ठीक है।
साइज के हिसाब से ज़्यादा।
साइज के हिसाब से ज़्यादा थी इसमें थोड़ा सा पैसा लगा करके लोग दूसरी गाड़ियों में जाना पसंद कर रहे थे ठीक है।
हम्म
लेकिन आज के दिन एक फोर बाई फोर आपको मिल रही है साथ ही साथ ऑटोमेटिक मिल रही है ठीक है और बारह अड़तीस में इनफैक्ट इन्हीं की मेरे ख्याल से ब्रेजा भी नहीं आती। <laughs>
ब्रेजा वी एक्स आई ऑटोमेटिक लगभग तेरह के आसपास पड़ती है।
हाँ और इसके अंदर सब कुछ है। इसके अंदर रियर वाइपर दिया गया है, डिफोगर दिया गया है, इंफोटेनमेंट जो है वो दिया गया है, Android Auto, Apple car play जो है ना वो आपको मिलने वाला है। सबसे बढ़िया चीज की रियर व्हील ड्राइव है, ठीक है, और ये बॉडी ऑन फ्रेम व्हीकल है।
हम्म।
और क्या है?
एक छोटा सा इसने चेंज करवा रखा है, टायर अपग्रेड करवाए हैं, उसके बारे में बता दे जरा दर्शकों को।
हाँ बिल्कुल, टायर अपग्रेड का मैं आपको बताना चाहता हूँ ये कि ये जो साइज है ये है two fifteen seventy five R fifteen.
हम्म।
बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं, 235 के ऊपर जा रहे हैं, two thirty five seventy five R fifteen या two thirty five seventy R fifteen, उसके ऊपर मत जाओ दोस्तों।
हम्म।
उससे होगा क्या, उससे ना तो सिर्फ आपकी एवरेज डाउन होगी, साथ के साथ आपका जो स्टेयरिंग का जो रिस्पॉन्स है ना वो भी बहुत ही स्लो हो जाएगा, वो भी बड़ा अजीब सा जो है ना वो बिहेव करता है, भारी हो जाता है, ठीक है, कोई मतलब नहीं बनता।
भारी हो जाएगा,
और दूसरी तगड़ी चीज, अगर आप एक्चुअल में ऑफ रोडर वगैरह पसंद कर, ऑफ रोडिंग वगैरह पसंद करते हो तो स्नो चेन वगैरह भी उसके अंदर नहीं लग पाती, क्योंकि जगह बहुत कम मिलती है फिर उसके अंदर। जितना आपका टायर रोड के ज़्यादा मतलब कि घर्षण करता हुआ चलेगा, एवरेज उतनी कम होगी। इनफैक्ट ये लगवाने के बाद भी जो है ना वो कम हुई है एवरेज।
बहुत दुख हो रहा है मुझे।
<laughs> मारुति की गाड़ी से हमें एवरेज तो अच्छी चाहिए यार कम से कम, ठीक है। लेकिन कोई भी अगर आगे भी कोई कमी वगैरह हुई तो डेफिनेटली बिंदास तरीके से हम आपको बताएंगे कि भाई गाड़ी के अंदर क्या कुछ है। लेकिन ये गाड़ी के अंदर बहुत कम कमियां थी इस प्राइस के अंदर देखते हुए तो स्पेशली, तो इस वजह से ये गाड़ी को चुना गया है, ठीक है।
कितने साल चलाएगा और करेगा क्या इस गाड़ी से?
यार ये ना, ये आपका व्हीकल ऐसा है, ये, ये हो गया थार हो गया, लाइफस्टाइल टाइप के व्हीकल है ये, आप इसको सेकेंडरी यूज करोगे। देखो सिंपल सी बात है, गाड़ी चलाने की कोई कमी नहीं है, हम लोगों को काफ़ी गाड़ियां वैसे ही चलती रहती हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको सिर्फ फोर बाई फोर फन करने के लिए लिया गया है। इसको मैं कम चलाऊंगा डेफिनेटली, लेकिन जब चलाऊंगा तब मजे के लिए ही चलाऊंगा, या तो कहीं ट्रिप के अंदर, कहीं पहाड़ पूड़ों में इधर उधर गए, या फिर इधर ही कुछ हमारे भी पहाड़ वगैरह हैं <laughs> तो वहां पर सिंपल सी बात है।
हम्म। हम्म।
सबसे मेजर ड्रॉबैक है इसका, इसके अंदर स्टोरेज जो है ना, मतलब कि कुछ भी कप होल्डर वगैरह ये सारी चीज़ें नहीं है इस गाड़ी के अंदर।
हम्म। कोई नहीं, पहाड़ की चोटी में चढ़ के जो है कैंपिंग करेंगे ना, ऊपर जाके आराम से।
हाँ। अच्छा एक और चीज़ है कि पहाड़ों के अंदर ही ये हमें ज़्यादा दिखाई दी है गाड़ी, समझ रहे हो।
हम्म।
और इनफैक्ट हम लोग पहाड़ों के अंदर जाकर के इसके ऊपर डिस्काउंट वगैरह पूछ रहे थे, तब क्या हुआ था जहाँ पर ये गाड़ी, हाँ।
नहीं मिल रहा था डीलरशिप। अभी क्या है, एक तो इन्होंने डिस्काउंट दिया दो लाख के आसपास का, और उसके बाद जो है डीलरशिप का डिस्काउंट भी इंक्लूडेड है इस प्राइस में जिसमें ये खरीदी है।
हाँ।
जहाँ पर ये गाड़ी की डिमांड ज़्यादा है, कहने का मतलब है बिग जहाँ पर ज़्यादा रही है, जैसे पहाड़ों पहाड़ों वाले एरिया जैसे आपका उत्तराखंड और वो, वहाँ पर डीलरशिप डिस्काउंट थोड़े से कम है, उनके पास स्टॉक कम है, कहने का मतलब है।
हम्म। हम्म हंड्रेड परसेंट
एनसीआर में यार लोगों को कंफर्ट चाहिए, उनको ये लगता है कि कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप ऑटोमेटिक इसका लेते हैं तो काफ़ी फ़ायदे में रहोगे, आप टेंशन फ्री रहेंगे, क्योंकि मैनुअल इसका जो है ना गियर बॉक्स थोड़ा सा हार्ड है, तकलीफ करेगा।
हम्म हाँ, और बार बार शिफ्ट भी करता रहना पड़ेगा उसको ना।
टॉर्क कन्वर्टर मिलता है, स्मूथ है, ठीक है, अच्छा है, जिसने चलाया है टॉर्क कन्वर्टर वो तो जानता ही होगा क्या खूबियाँ।
हम्म हम्म सिक्स स्पीड वाले से थोड़ा सा एनर्जेटिक आपको लगने वाला है ये चीज़। अच्छा एवरेज की बात करें तो मैं बता दूं कि ये काफ़ी अभी जो है वो 11.6 का जो है हमें शो कर रही है, और वो भी हम लोग हाईवे पे चला करके लेकर के आ रहे हैं।
नब्बे के आसपास।
हाँ, नब्बे सौ के आसपास भी चलाई थी वैसे, लेकिन मेनली हाईवे के ऊपर ही। तो, तो स्टॉक टायर की बजाय अगर इसमें अपग्रेड करते हो तो एवरेज से डेफिनेटली जो है ना वो कॉम्प्रोमाइज़ करोगे।
ये देख लेना आप लोग, ये बहुत ज़रूरी बात है।
हाँ हाँ, और ज़्यादातर जो लोग हैं इसके अंदर मुझे लगता है कि योकोहामा जियोलैंडर को लेना पसंद कर रहे हैं। मैं भी वहीं पर ही गया था, जियोलैंडर लेने के लिए गया था, लेकिन उसकी लुक की बजाय मेरे को इस टायर की जो है ना वो लुक थोड़ी सी ज़्यादा पसंद आई।
हम्म
आप खुद लोग देख सकते हो, ठीक है। इसकी जो ये गुड्डियाँ वुड्डियाँ जो है ये थोड़ी सी ज़्यादा दिखाई भी देती हैं, और एक डिसेंट साइज़ का एक डिसेंट सा टायर है। ये 80 टायर कॉन्टिनेंटल है, थोड़ा सा महंगा ज़रूर होगा, ठीक है। तो ये चीज़ लगवाई थी मैंने जा कर के वहाँ पर, जो मेरे पुराने जानकार हैं, मैं वहीं से ही टायर वगैरह लगवाता हूँ, तो वो एक चीज़ सही है। बाकी जैसा जैसा फीडबैक मिलता रहेगा आपको हम लोग बताते रहेंगे, ठीक है। इसकी कुछ एक चेंजेस वगैरह और होनी है, वो भी आपको बताएंगे। सीट वीट के अंदर थोड़ा सा डेफिनेटली करेंगे।
हाँ, थोड़ा सा अंडर थाई सपोर्ट बढ़ाना पड़ेगा आगे और पीछे की दोनों सीटों में।
हम्म
अब हमारी हाइट थोड़ा सा ज़्यादा है तो उस वजह से हमें थोड़ा सा ज़्यादा परेशानी होती है, बाकी छोटे हाइट वालों को उतनी ज़्यादा खास परेशानी नहीं होगी।
हम्म अच्छा, और एक और चीज़ बतानी थी कि अगर आप सच में Jimny लेने का मूड कर रहे हैं ना थोड़ा बहुत, तो मेरे ख्याल से ये डिसेंट जो है ना टाइम है मेरे ख्याल से तो।
हो सकता है कि इकतीस दिसंबर के बाद ये ऑफ़र आपको ना मिले, डिपेंड करता है स्टॉक जो है रहने तक।
हम्म ना मिले। हम्म
अब बात यह है कि इन्होंने प्रोडक्शन ज़्यादा कर दी है और ईयर एंड होने वाला है, तो उस वजह से ही आपको डिस्काउंट वगैरह मिल रहे हैं ज़्यादा
हम्म हम्म और हम लोगों के जितने भी मीडिया मित्र वगैरह थे उन्होंने भी कईयों ने बुक कर रखी है, भर भर के डिलीवरी ले रहे हैं, उनका भी यही।
बहुत लोगों ने, क्योंकि सबको पता है, सबको पता है गाड़ी अच्छी है लेकिन कीमत सही नहीं थी।
हाँ हाँ डेफिनेटली इसमें कोई दो राय है क्या इस कीमत में और क्या चीज मिल सकती है यार आपको, ठीक है।
यस यस
हम सिंपल सी बात है, बेवकूफ थोड़ी दिन रात गाड़ियां चलाते हैं, ऐसे थोड़ी ना उठा करके ले आएंगे यार कुछ भी घर के ऊपर, हमारे लिए खुद के लिए सिंपल है, ठीक है।
हम्म हाँ
तो लॉजिकल सोच के देखोगे तो आपको सही चीज लगेगी, बाकी आपकी मर्जी है, ठीक है।
हम्म, हम ये नहीं कह रहे कि इस वीडियो को देख के आप Jimny खरीदें।
हम हाँ सिंपल, लेकिन वैल्यू फॉर मनी।
हाँ
<laughs> तो ये था आज का हमारा वीडियो। इसके अलावा कोई क्वेश्चन रहता है
ना हो गया, सबको सब पता है। बाकी वीडियो देख लेना, पुरानी वीडियो बना रखी है इसने Jimny के ऊपर।
अगर कोई हम्म फिर भी अगर कोई सवाल है, क्वेश्चन है, आपको सब कुछ बता दिया यार, प्राइस तक भी एक एक हजार का भी बता दिया है।
ऐसा बंदा कभी मिलता है जो सब कुछ बता देता है? कहीं देखा है आपने इतना खतरनाक जर्नलिस्ट?
ओ <laughs> खैर दोस्तों, मस्ती मस्ती वाला ये वीडियो था, सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ में शेयर करनी थी, क्योंकि फीगो की भी करी थी, इको स्पोर्ट की भी करी थी, तो इसकी भी बनती है।
हम्म
इको स्पोर्ट जो है मैंने बेची है राजस्थान के अंदर, वो बी एस फोर बैन लगने से पहले ही जो है ना मेरे दिमाग में आ गया था, और फिर मैंने
हम्म जहाँ मिले सपना आता है इसे। अब सपना आया था Jimny खरीदूंगा, वो साकार भी हो गया।
ठीक है जी, बस।
ठीक है दोस्तों, मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी मैसेज के साथ कि अगर आप फोर व्हीलर चलाते हैं तो सीट बेल्ट जरूर डालना, अगर टू व्हीलर चलाते हैं तो हेलमेट जरूर पहनना। जय हिंद, जय भारत,
भारत माता की जय। अगर माइलेज से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है तो इनके बारे में सोचना।
हाँ।